बॉलीवुड की बकती खत्म क्यों नहीं होती भाई? साल भर पहले आए सुपरहिट पाकिस्तानी गाने पसूड़ी का भी रीमेक करेंगे अब ये। अब कभी तो अपना कुछ बना लो यार, पागल वागल हो गए हो क्या?
तो जिस बात की कमी रह गई थी वो भी पूरी हो गई है भाई। पसूरी गाना कॉपी हो गया है इंडिया में, बॉलीवुड में, एक मूवी के अंदर। ओ माय गॉड, ये नहीं सोचा था इतना कुछ हो जाएगा। अभी हाल फिलहाल में एक केस हुआ था आ, तेरे बिन गाने का। तेरे बिन में जो गाना है वो कॉपी बताया जा रहा था इंडिया से और उसकी वजह से कुछ कंट्रोवर्सी हो गई थी और उसको ब्लॉक कर दिया गया था। कुछ एपिसोड भी उड़ गए थे, फिर वापसी लाया गया उसको। लेकिन अब ये सीन बन गया है कि फिर से इंडिया में पाकिस्तान का गाना कॉपी हुआ है। उससे रिलेटेड कुछ देखेंगे कि इंडियन मीडिया क्या कह रहा है और कौन सा गाना है, क्या बनाया है, क्या सीन है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
बॉलीवुड की बकती खत्म क्यों नहीं होती भाई? साल भर पहले आए सुपरहिट पाकिस्तानी गाने पसूड़ी का भी रीमेक करेंगे अब ये। अब कभी तो अपना कुछ बना लो यार, पागल वागल हो गए हो क्या? ऐसी खबरें उड़ रही हैं कि सत्य प्रेम की कथा फिल्म जिसमें कार्तिक आर्यन और कियारा आडवाणी हैं, उसमें अब इतना आइकॉनिक गाना यूज करेंगे ये।
ये इंडियन इंडियन चैनल से
रीमेक, कॉपी, इंस्पिरेशन, इन शब्दों को जितना मिसयूज बॉलीवुड कर रहा है हर चीज में।
कर लिया है, आज कल रिलीज़ हो गया।
ये एक्सेप्टेबल नहीं है।
हाय, मैं हूं वो म्यूजिक फैन जिसके कानों से खून निकल चुका है बॉलीवुड के गंदे, घटिया, बर्बाद रीमेक गाने सुन सुन के, लेकिन इनको अकल नहीं आने की है। मेरा मतलब, हाय, मैं हूं अभिषेक, आप देख रहे हो अनकट। अगर सच में ऐसा हुआ है ना कि पसूड़ी का भी कोई टुच्चा थर्ड क्लास रीमेक किया है तुमने, तो सच बता रहा हूं,
इतने चांटे मारूंगा मुंह पर, इतने चांटे मारूंगा।
क्या फिक्सेशन है तुम बॉलीवुड वालों की गाने उठा लेने की भाई। बच्चे दो ही अच्छे बोलते बोलते हमारा देश 130 करोड़ हो चुका है, तुमको तब भी यहां कोई टैलेंट नहीं मिलता क्या कि जब देखो इधर उधर से कंटेंट उठाने निकल जाते हो?
रिमिक्स हो चुका है भाई,
रोज का यही है ना तुम्हारा, सुबह उठो फिर हॉलीवुड से स्टोरी उठाओ, फिर पाकिस्तान से म्यूजिक उठाओ, उस पे बॉलीवुड का कोई चीप सा ठप्पा लगाओ और कर दो उल्टी ऑडियंस के आगे, क्योंकि आपके हिसाब से ऑडियंस है बंटी और
बंटी तो है।
सच में यार।
ऑडियंस की कुछ तो इज्जत कर लो यार। कितने ही म्यूजिशियंस, लिरिसिस्ट अपने देश में बेकार घूम रहे हैं, बेरोजगार घूम रहे हैं, क्योंकि तुम्हारी मोनोपोली चल रही है म्यूजिक इंडस्ट्री पे और अंदर किसी ढंग के बंदे को घुसने दोगे नहीं। फिर अच्छे लिरिक्स और कॉम्पोजिशंस का दिवालियापन छुपाने के लिए तुम कहते हो कि चलो कॉपी करते हैं, या पैसा फेंको तमाशा देखो, गाने के राइट्स ले लो और उसका कोई कचरा वर्जन बना के मार्केट में फेंक दो।
हम्म, सच में यार।
और मजे की बात, कंगले कहीं के ये बड़े से बड़े सिंगर्स को पैसे भी नहीं देते हैं, क्योंकि काम जब कचरे से चल रहा है तो क्वालिटी की क्या जरूरत है। वो क्या कहते हैं, बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद, कुत्ते को घी हजम नहीं होता, सयाना कुत्ता खाता है।
हम्म,
जो जीता वही सिकंदर इसकी माँ का।
दिमाग से तो पैदल हो ही, इसलिए अच्छे गाने को भी बर्बाद कर देते हो।
ओह
यही है तुम्हारा ट्रैक रिकॉर्ड। गवा दो फिर नेहा कक्कड़ से ऊ, आ, ऊ, आ, यही करते करते पूरा गाना निकाल देगी दीदी।
सच में यार, सच में।
या फिर गवा लेना इनके भाई टोनी कक्कड़ से, दो चार वर्ड से पूरा गाना खत्म कर देते हैं चाचा। कुर्ता पजामा काला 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 काला।
चल।
पहले दो पैसे की शर्म थी इनमें कि पुराने गानों को उठा के रीमेक करते थे, साउथ का गाना है तो हिंदी में रीमेक करते थे। अब तो साल भर पुराने गाने को भी छोड़ नहीं रहे हैं ये। 600 मिलियन व्यूज है यूट्यूब पे पसूड़ी गाने के वीडियो पे, 200 से 300 मिलियन स्पॉटिफाई स्ट्रीम्स हैं, लेकिन ये शायद और भी ज्यादा होंगी। तो अगर आपको ये गाना रीमेक करना है तो पर्पस क्या सॉल्व कर रहे हो आप एग्जैक्टली ये बता दो कि इंडिया में लोगों ने ये गाना सुना नहीं है या कुछ नायाब तुम लेकर आ रहे हो कहीं किसी गली कूचे से जहां इंसान के बच्चे अभी तक पहुंचे नहीं है, तो तुम हम लोगों पर एहसान करोगे ये बोल के कि देखो ये बॉलीवुड, थारा भाई बॉलीवुड ऐसी चीज लेकर आया है, ऐसी चीज लेकर आया तुमने कभी सोची भी ना होगी, सुनी भी ना होगी।
सबने सुना है, बहुत वायरल रहा है।
अच्छी मेरा।
पहली बार तो नहीं है ये जो बॉलीवुड ऐसे बर्बाद रीमेक्स कर रहा हो। पसौड़ी को परे रख भी दें तो भी एक बार ये सुनो, इंटरनेशनल लेवल पे हक मारते हैं ये। माने के मगे हिते श्रीलंका की एक इंडिपेंडेंट आर्टिस्ट योहानी का इंटरनेट सेंसेशन बन चुका गाना जो दुनिया ने सुन लिया, सुन के घिस दिया, उस गाने को इन्होंने थैंक गॉड फिल्म में रीमेक कर दिया। रिजल्ट, लोगों ने तब भी ओरिजिनल सुनना ही प्रेफर किया। हर रीमेक में जुबिन नौटियाल को डाल देने से गाना अच्छा नहीं हो जाता है।
नहीं बनता भाई।
नच पंजाबन, pakistani सिंगर अबरार उल हक का आइकॉनिक गाना चुपचाप गिप्पी गरेवाल पाजी से गवा लिया और पिक्चर में डाल दिया। अबरार भाई बोलते रह गए कि ये गलत किया है बॉलीवुड वालों ने, लेकिन इनको क्या ही फर्क पड़ता है, पुराने बेशरम जो हैं, ले लिया जुग जुग जियो फिल्म में और नचा दिए अनिल कपूर वगैरह वगैरह जितने भी थे।
हम्म।
ए आर रहमान को भी कहां छोड़ा इन फुद्दू लोगों ने। मसक अली जैसा soothing, elegant, easy on ears गाने की भी जान मार लिया इन्होंने और बना दिया एक बवासीर मसक अली 2.0। इतना टुच्चा रीमेक के जूते में चिपकी बबल गम भी इसके आगे बर्दाश्त करने के काबिल लगेगी।
अरे ये तो मुझे भी नहीं पता था।
जालिमा कोका कोला पिला दे, फिल्म का नाम Bhuj the pride of India और गाना इस्तेमाल किया पाकिस्तानी।
हाँ।
नूर जहां जी का गाया हुआ ये गाना जो 1986 में आया था, उसे क्यों यूज किया?
ऐसे ही सेक्सी लग रहा था।
एग्जैक्टली, क्योंकि नोरा नचानी थी आइटम सॉन्ग बोल के। और ये तो बस चार गिनाए हैं मैंने, पूरी लिस्ट बनाने लगूंगा तो सुबह से लेकर शाम तक, शाम से लेकर रात तक, रात से लेकर सुबह तक, सुबह से फिर शाम तक ये लिस्ट मैं आपको बताता रहूंगा और आप सुनते रहोगे।
Oh my God, this is unacceptable, really funny.
और इस बीच बॉलीवुड फिर कोई ऑलरेडी हिट गाने रीमेक कर देगा, क्योंकि like I told you, Bollywood को लगता है कि ऑडियंस बंटी है और
बंटी तो है।
क्या करना है फिर इन बॉलीवुड वालों का, जरा नीचे कमेंट्स में बताओ।
इन्होंने एक फिल्म बनाई थी भुज, प्राइड ऑफ इंडिया, लेकिन गाना कहां से चुराया? पाकिस्तान से। गाना क्या था? जालिमा कोका कोला पिला दे। भैया इन्होंने जो रायता फैला कर रखा हुआ है, इस रायते को सिर्फ यही लोग उठा सकते हैं। यार बॉलीवुड वालों, अब तो वाकई में आप लोगों ने हद ही कर दी है यार।
बहुत ज़्यादा हद हो गई है।
मतलब चोरी के गाने, चोरी के स्क्रिप्ट, चोरी के डायलॉग्स, चोरी की म्यूजिक, चोरी के पोस्टर, ऐसा कुछ तो ओरिजिनल करो जो हम लोगों को लगे कि आप ओरिजिनल कर रहे हैं।
<laughs> हाँ यार, हम भी बोलें कि यार कुछ ओरिजिनल हो रहा है।
कब तक चोरी के सामान पर आप जीते रहोगे? अभी चोरी करके आपने हजार दो हजार फिल्मों का पूरा निष्कर्ष निकाल के आदि पुरुष बनाई थी, जो इतनी वाहियात, इतनी घटिया, इतनी बकवास निकली कि आपके 600 करोड़ डूब गए और साथ ही साथ हम लोगों की इज्जत भी डूब गई।
हम्म। criticism अलग मिला।
अब इन लोगों ने पाकिस्तान का एक पॉपुलर गाना चुरा लिया है जो इंटरनेट पर सबसे ज्यादा वायरल है, लेकिन इन लोगों को लगता है कि ये गाना हमसे पहले आज तक किसी ने सुना ही नहीं है।
सुना ही नहीं होगा, इसलिए यही चेप दो।
पसूरी नाम से आपने ये गाना सुना होगा, बहुत ही ज्यादा वायरल है, कोक स्टूडियो पर सुना होगा और इस गाने को बच्चे से लेकर बड़े तक बहुत सुनते हैं। ये इतना वायरल गाना है। तो इन लोगों को लगा कि यार ये तो किसी ने सुना ही नहीं है इंडिया में, चलो हम इसकी रिमिक्स बना लेते हैं और लॉन्च कर देते हैं। तो कार्तिक आर्यन की एक फिल्म आने वाली है सत्य प्रेम की कथा, इसमें इस गाने को इस्तेमाल किया गया है। पहले इस फिल्म का नाम था सत्यनारायण की कथा, जब बहुत विवाद हुआ तब इस फिल्म का नाम बदल कर कर दिया गया सत्य प्रेम की कथा। हालांकि ये फिल्म कैसी चलेगी नहीं चलेगी वो बात की बात है, लेकिन कभी तो अपना दिमाग लगाओ यार।
बात की बात है। आपने सुनी लिया इंडियन मीडिया भी क्या कह रहा है इस बारे में कि यार पक गए हैं, इंडियन पब्लिक भी पक गई है यार कि पाकिस्तान से गाना उठा लिया। एक आप देशभक्ति की मूवी बना रहे हो, उसमें कंट्रोवर्शियल गाना डाल रहे हो पाकिस्तान से उठाकर, वहाँ से कंट्रोवर्सी हो रही है कि ऐसे बिना कहे बिना बताए बिना क्रेडिट के आप गाना नहीं उठा सकते, तो वो सीन डाल रहे हो यार। मतलब एक तरफ लड़ाई है पाकिस्तान से, ऊपर से उसी का गाना आप एक देशभक्ति यानी एक पैट्रियोटिज़्म की मूवी बना रहे हो, उसके अंदर वो गाना डाल रहे हो कंट्रोवर्शियल पाकिस्तान से उठाकर। तो यार ये क्या दिमाग लगाया जा रहा है, मतलब कुछ समझ में नहीं आता। कुछ ओरिजिनल कर दो उसमें, भले ही वो गाना फ्लॉप हो, चले ना चले, लेकिन कम से कम एक वो होती है ना अपने अंदर गैरत नाम की चीज़ होती है। एक गाना और आ गया है पसूरी, अब इसका क्या करें, अचार डालें हम, मतलब फिर सुनने को मिलेगी कि कॉपी है कॉपी है, या सुनने को मिल रही है। हमने सुन लिया खुद, इंडियन मीडिया रोस्ट कर रहा है, इंडियन रोस्ट कर रहे हैं बहुत सारे लोग कि ओरिजिनल की टक्कर नहीं ले पाएगा किसी भी कीमत पर कोई भी सिंगर गा ले। अरिजीत अच्छे सिंगर हैं, बहुत ज़बरदस्त गाने गाते हैं, फील है उनकी आवाज़ में, उनके गाने फेमस होते रहते हैं, आ, दर्द है उनकी आवाज़ में। सैड सॉन्ग तो मैं उनके बहुत ज़्यादा सुनता हूँ, अपनी पर्सनल बता रहा हूँ तो सैड एंड रोमांटिक। बाकी पसूरी की बात करें तो नो लेवल, कोई उस टक्कर तक पहुँच ही नहीं सकता, आसपास भी नहीं पहुँच सकता जो ओरिजिनल का आप आ, जो एक कहते हैं ना एक कैटेगरी उसने सेट कर, एक लेवल सेट कर दिया है, तो उस तक तो कभी कोई पहुँच ही नहीं सकता मेरे हिसाब से। सो, मुझे आ, गाना सही लगा, हाँ सुन सकते हैं गाने को, मैंने ओरिजिनल सुना है और रिलीज़ हो चुका है ये। और यहाँ पर आप देख रहे होगे साइड में कि गाना रिलीज़ हो चुका है, गाना रिलीज़ हो चुका है एक्चुअली। तो प्यार मिलेगा, व्यूज़ मिलेंगे, बहुत ज़्यादा व्यूज़ भी मिलेंगे, लेकिन हाँ बात यही होगी कि नाइन्टी परसेंट, नाइन्टी नाइन परसेंट भी कह सकते हैं लोग कि यार ये ओरिजिनल नहीं है, क्योंकि पसूरी पसूरी है, वो एक ऐसी क्रिएशन है जो दोबारा नहीं होगी, उस टाइप का गाना है, वो डिफरेंट टाइप का गाना है, ऐसा मुझे लगता है। उसकी, उसकी कॉपी करना भी बेइज्जती करने जैसा है। comment सेक्शन में अपने अपने व्यूज़ बताओ।